UPSC current affairs programme में आपका स्वागत है। हम चर्चा करेंगे वॉलपराई के Great Forest Hornbill के बारे में। हाल ही में तमिलनाडु के Annamalai Tiger Reserve में Great Forest Hornbill पर एक सर्वेक्षण किया गया है। इस सर्वेक्षण में पश्चिमी घाट में पाए जाने वाले हॉर्नबिल के लगातार बदलते आवास पर विस्तृत अध्ययन किया गया है। अध्ययन के अनुसार तमिलनाडु के वालपराई पठार में पाए जाने वाले ये हॉर्नबिल कॉफी चुनने के मौसम में लगभग चार महीनों के लिए घोंसला बनाते हैं। सर्वेक्षण में पाया गया कि ग्रेट हॉर्नबिल मुख्यतः प्रजनन के समय ही किसी बड़े पेड़ पर अपना घोंसला बनाते हैं। हॉर्नबिल आमतौर पर सर्वाहारी होते हैं, लेकिन मुख्यतः ये फलों पर ही निर्भर रहते हैं। लेकिन बीते कुछ दशकों में फल देने वाले पेड़ों की कमी के कारण ये छिपकली, सांप और गिलहरी जैसी कई अन्य प्रकार के जानवरों को भी खाने लगे हैं। मुख्य रूप से ग्रेट हॉर्नबिल भारतीय उपमहाद्वीप और दक्षिण पूर्व एशिया के मूल निवासी पक्षी हैं। भारत में Great Forest Hornbill विस्तृत फैले हुए पश्चिमी घाट, हिमालय की तलहटी और उत्तर पूर्वी राज्यों में पाए जाते हैं। इन्हें ग्रेट Hornbill, Forest Hornbill या हॉर्नबिल के नाम से भी जाना जाता है। हॉर्नबिल का वैज्ञानिक नाम बुकेरोटिडे है। ये उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय अफ्रीका, एशिया और मेलानेशिया में पाए जाते हैं। वर्तमान में हॉर्नबिल की अनेक द्वीपीय प्रजातियों पर विलुप्त होने का खतरा मंडरा रहा है। पश्चिमी घाट में फैले Great Forest Hornbill के संरक्षण के उद्देश्य से केरल राज्य ने इसे केरल का आधिकारिक राज्य पक्षी घोषित किया हुआ है। आपको बता दें कि नागालैंड सरकार हर साल दिसंबर के पहले सप्ताह में हॉर्नबिल महोत्सव का आयोजन करती है। पहला हॉर्नबिल महोत्सव दिसंबर 2000 में आयोजित किया गया था। इसका उद्देश्य अंतरजातीय संपर्क को प्रोत्साहित करना और नागालैंड की सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देना है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।